Hello friend, welcome back to CivilGyan. आप सभी का हमारे इस यूट्यूब चैनल पे स्वागत है। दोस्तों, ना संघर्ष ना तकलीफ़ तो क्या खाक मज़ा है जीने में, बड़े बड़े तूफान थम जाते हैं जब आग लगी हो सीने में। देखो, आपको अपने मन को, अपने आप को इतना मजबूत बनाना है कि कठिन से कठिन परिस्थितियों में भी आप हारे नहीं। क्योंकि जब आप अपने अंदर से, देखो, शरीर से मजबूत नहीं बनाना है, मन से और अपने विवेक से, अपने उससे अपने आप को मजबूत बनाना है, ताकि अगर आपके लाइफ में कभी भी कोई समस्याएं आएँ तो आप कभी हारे मत, अपने आप को हारा हुआ महसूस ना करें, असहाय महसूस ना करें। क्योंकि लाइफ स्ट्रगल जो आपका जो लाइफ है, ये कब आपके साथ खुशी लेके आता है, कब आपके साथ दुख लेके आता है, कभी किसी को नहीं पता होता। तो आपको अपने आप को इतना अंदर से मजबूत बनाना है कि आप लगातार अगर हार भी हासिल कर रहे हों तो अपने आप को जीतने की वो जुनून आपके अंदर हमेशा बना रहे। तो DDA JE के बारे में आज हम फुल स्ट्रेटजी प्लान लेकर आए हैं कि अगर आप लोग प्रिपरेशन कर रहे हो तो किस तरीके से उसको और इफेक्टिव कर सकते हो। इससे पहले मैंने कई सारी वीडियो बनाई हैं, पर आप सभी दोस्तों का आह्वान था कि सर एक वीडियो और लेकर आइए, तो उसी वीडियो को मैं लेकर यहाँ पे हाजिर हुआ हूँ। और इस वीडियो सीरीज में मैं बात करूँगा आज कि DDA JE जो आपका 2022 की वैकेंसी है और आपका 2023 ये स्टार्ट हो चुका है, तो आपको किस तरीके से अपनी तैयारी को यहाँ पे करना है। सबसे पहले आपको बता दूँ ये पूरा पेपर आपका 120 मार्क्स का होने वाला है, जिसके अंदर 80 क्वेश्चन आपके टेक्निकल के आएंगे और 40 क्वेश्चन आपके नॉन टेक्निकल के आने वाले हैं। फिर इसको डिवाइड किया गया इंग्लिश, मैथमेटिक्स, रीजनिंग और जीके जीएस। अब इसकी बात करते हैं, पहले बात करते हैं अपने कोर सब्जेक्ट पे, जहाँ से मैक्सिमम नंबर आने वाले हैं। तो ये कुछ सब्जेक्ट हैं, आपने इससे पहले भी कई बार देखा होगा। अब देखो तरीका क्या होता है पढ़ने का, इसमें बहुत से लोग पूछते हैं भैया मुझसे कि पहले कौन सा सिलेबस करें। देखो टेक्निकल 80 क्वेश्चन का आएगा तो ये आपको पूरा करना ही पड़ेगा, पूरा का पूरा तो करना ही पड़ेगा, ये तो बात आपको पता ही है। पर इसमें पहले कौन करें, इसमें आपको हर एक करना पड़ेगा, क्योंकि इस क्वेश्चन तो सबसे आएगा ना, इसमें आपको पूरा करना पड़ेगा, क्योंकि अभी तक उसकी कोई डेट है ना कोई इन्फॉर्मेशन है। तो सबसे पहले आपको ये टेक्निकल 80 क्वेश्चन तो करना ही करना पड़ेगा। उसके बाद अगर हम बात करें कि सब्जेक्ट कैसे कंप्लीट करें, तो आप अपने जो है पेड बैच से करके आप पढ़ सकते हो, या आप, आपके पास कोई बुक्स होगा, या आपने इससे पहले अपनी कोचिंग संस्था से पढ़ रखा होगा कि किस तरीके से हमको अपना जो है सब्जेक्ट को पूरा करना है, तो आप सब्जेक्ट पूरा कर लिए। उसके बाद सब्जेक्ट वाइज फुल आपने पूरा इसको पढ़ लिया। सॉइल मैकेनिक्स है, सर्वे इंजीनियरिंग है, इन्वायरमेंट है, स्ट्रेंथ ऑफ मटेरियल है, स्टील स्ट्रक्चर है, फ्लूइड मैकेनिक्स है, फ्लूइडिंग मटेरियल है और कंक्रीट टेक्नोलॉजी है। इसमें इतने सब्जेक्ट हैं, जो भी आपके 8 से 9 सब्जेक्ट हैं, इन सब्जेक्ट को पहले आप पूरा कर लीजिए।
सब्जेक्ट, सब्जेक्ट जब आपका पूरा हो जाए, सब्जेक्ट पूरा होने के बाद फिर आप डीडीए के पीआईक्यू, मतलब जो भी आप एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हो इसके प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को देखो कि प्रीवियस ईयर में क्वेश्चन का क्या पैटर्न रहा है, न्यूमेरिकल का वेटेज क्या रहा है, क्या हमको न्यूमेरिकल ज़्यादा क्वेश्चन करना चाहिए या हमारा थ्योरी ज़्यादा वेटेज रहा है, तो उसके आप पीवाईक्यू क्वेश्चन कर लो तो एक मोटा मोटा आइडिया बन जाएगा। पर आपने और आपको एक और यहाँ जब आप पीवाईक्यू कर लो तो एक आप चीज़ और एक करो, एक काम एक नया स्टार्ट करो कि 2022 के अंदर जितने भी आपके रिसेंटली एग्ज़ाम हुए हैं उन एग्ज़ाम्स को उठाओ और देखो कि ये जो आपके सब्जेक्ट DDA JE में आने वाले हैं उन एग्ज़ामों के अंदर इन सब्जेक्ट से किस तरीके से क्वेश्चन पूछा गया है। क्योंकि टीसीएस पैटर्न जो आप लोग हवा बना लेते हो, TCS pattern, TCS pattern क्या है, टीसीएस पैटर्न, वो क्वेश्चन को तरीका पूछ कुछ है नहीं अलग से, क्वेश्चन ही पूछता है, बस उसका तरीका अलग होता है। तो आपको उन तरीकों को पहले अप्रोच कर लेना है कि हाँ वो किस तरीके से खेलता है हमारे साथ और किस तरीके से हमको वहाँ पर टैकल करना होगा। उसके बाद जब आपकी डीडीए के पीआई को आप कर ले और 2022 के जितने भी आपके 2022 में एग्ज़ाम्स हुए हैं उन एग्ज़ाम्स के आपने एक रूबरू हो लीजिए, उन एग्ज़ाम से रूबरू होकर के देख लीजिए कि किस तरीके से क्वेश्चन पूछा गया, किस तरीके आपके वहाँ पे एग्ज़ाम में आने वाले हैं। जब वो हो जाए तो आपको क्या करना होगा, क्वेश्चन प्रैक्टिस की ज़रूरत होगी और रिवीजन की। रिवीजन तो आपके नोट्स से होंगे, ठीक, और आपके पास उन नोट्सों इन नोट्स होंगे। नोट्स होने के साथ साथ अब बात आएगी रिवीजन आप करते रहिए, संडे को रिवाइज करिए। फिर क्वेश्चन की प्रैक्टिस करने की दिक्कत आती है कि क्वेश्चन की प्रैक्टिस कहाँ से करें, कौन सी स्टूडेंट बुक को फॉलो करें। मार्केट में बहुत सारी बुक्स हैं, बहुत से कंपटीशन की, बहुत से उसके आपके पब्लिकेशन की बुक्स हैं, तो कौन सी बुक्स प्रेफर करें। सबसे पहले मैं कहूँगा कि सबसे पहले अगर आपने अभी तक नहीं किया तो सबसे पहले गुप्ता एंड गुप्ता को प्रेफर करना। सबसे पहले मोस्ट अच्छी बुक है, बहुत अच्छे उसमें कंसेप्ट मिल जाएंगे आपको। गुप्ता एंड गुप्ता को पहले कर लीजिएगा, भले ही आज के टाइम पे वहाँ से क्वेश्चन नहीं बनते हैं, पर आपके जो कंसेप्ट क्लियरिटी होगी, जो अच्छे से आप कंसेप्ट को सीख पाओगे बहुत सारे ऐसी चीज़ों को, तो आप गुप्ता एंड गुप्ता बुक से सीख पाओगे। उसके बाद अगर हम बात करें कि अब भैया यूथ करें, देखो यूथ की जो जेई वाली बुक है उसको मैं प्रेफर कम करूँगा, क्योंकि वहाँ पे नंबर ऑफ क्वेश्चन के वैरायटी जो वेरिएशन है, बार बार उन्हीं क्वेश्चन को रिपीटेशन, रिपीटेशन किया गया है। और जो आपकी मार्केट में और भी बुक्स हैं, तो मैंने जिन बुक्स पे काम किया है उसको मैं आपसे बताऊंगा, क्योंकि सबसे पहले मैंने गुप्ता एंड गुप्ता पे काम किया था। उसके बाद आपको पता आर एस खुर्मी भी है, आर ए गौर भी है, और भी बुक्स हैं, सारी बुक्स अच्छी होती हैं, पर एक जो बेहतरीन बुक्स मुझे लगी वो गुप्ता एंड गुप्ता है। ठीक, अगर आप इनिशियल फेज में हैं, सबसे पहले प्रश्न को स्टार्ट कर रहे हैं, तो आप गुप्ता एंड गुप्ता के साथ जा सकते हैं। उसके बाद जब आप गुप्ता एंड गुप्ता कर लिए और एल एम आर सी दो हज़ार बाईस के जितने एग्जाम उसको कर लिए, डी I D P को लगा लिए, तब भी आपको क्वेश्चन की प्रैक्टिस करने होगी। फिर आपको नीड होगी भैया अब और कौन सी बुक लगाएं। अगर आप गुप्ता एंड गुप्ता भी कर लिए, उसके बाद आप जो है एस एस सी जे ई के दो हज़ार सोलह से दो हज़ार बाईस तक जितने भी पी I Q हैं उन पी I Q paper पर काम कर लीजिए, एस एस सी के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पे काम कर लीजिए। जब आप इस पर भी काम कर लें, फिर आप अगर लेना चाहें तो यूथ ए ई वाली जो बुक है मार्केट में वो बहुत ही बेहतरीन बुक है, उसके थ्रू आप जा सकते हैं।
फिर आप कुछ लोग भैया हम तो इतना सब बुक कर लिए, अब क्या करें? तो सबसे बड़ा तरीका है टेक्स्ट बुक के साथ जाइए। आप टेक्स्ट बुक पे आपको बहुत सारे क्वेश्चन मिल जाएंगे। आपको टेक्स्ट बुक पे आपको एक नहीं दो नहीं बहुत सारे क्वेश्चन वहाँ मिल जाएंगे। आप वहाँ के क्वेश्चन को करिए, प्रैक्टिस करिए। डेली कम से कम आपको सिविल इंजीनियरिंग के 50 से 100 क्वेश्चन, मिनिमम से 100 क्वेश्चन आपको डेली लगाने चाहिए, ताकि जब क्वेश्चन को पढ़ोगे दिमाग में आपके पूरी चीज़ें घूमेंगी, क्वेश्चन के कंसेप्ट को समझोगे। होता क्या है कि हम लोग <clears throat> यूट्यूब से क्वेश्चन की प्रैक्टिस करते हैं, करो, अच्छी बात है, यूट्यूब से करो, चीज़ें वहाँ सीखने को मिलती हैं, पर खुद से भी कम से कम, अ, कम से कम 100 क्वेश्चन, 50 क्वेश्चन डेली रीड करो। रीडिंग करोगे ना तो दिमाग में आप वो चीज़ समझोगे, लैंग्वेज को पकड़ोगे। हम लोग क्या करते हैं कि क्वेश्चन की प्रैक्टिस कम करते हैं या लास्ट टाइम पे करते हैं, तो उससे क्या होता है कि एग्जाम हॉल में हम समझ ही नहीं पाते। कभी-कभी होता है क्या, क्वेश्चन वो कुछ और पूछता है, उसका जो रिजल्ट आता है दिमाग में हमारे कुछ और आता है, आंसर हम कुछ और टिक करते हैं, उसका आंसर कुछ और होता है, और कुछ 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 चक्कर में सारा कुछ गलत हो जाता है और हम लोग बाहर हो जाते हैं। तो इसके लिए क्या करना होगा कि आपको क्वेश्चन की प्रैक्टिस बहुत ज़्यादा करनी होगी और वीकली में आप मंडे टू फ्राइडे पढ़िए, कोई दिक्कत नहीं, बस सैटरडे संडे 2 दिन रखिए भैया रिवीजन के लिए कि आपने 5 सप्ताह के 5 दिन में क्या पढ़ा, उनको रिवीजन बहुत ज़रूरी है। आप कम पढ़िए पर रिवीजन ज़्यादा करिए। जितना ज़्यादा चीज़ें आपके दिमाग में स्टोर रहेंगी ना, उतना अंदर आपके अंदर कॉन्फिडेंस आएगा। जितना अंदर कॉन्फिडेंस आएगा आप उतना जल्दी अपने आप को बेहतरीन एक कंपटीटर महसूस करेंगे। और साथ में कहेंगे कि मॉक टेस्ट पे भी काम करते रहिए। मॉक टेस्ट वही हो गया ना, आप क्वेश्चन लगाओगे तो कहीं कहीं मॉक दोगे, तो मॉक टेस्ट देने से भी आपको बहुत फ़ायदा मिलेगा। तो ये तो हमारी स्ट्रेटजी रही आपकी सिलेबस कंप्लीट रही। जब आपका ये सब कुछ कंप्लीट हो जाए तो आप एक सेल्फ अपने आप का खुद शॉर्ट नोट्स बनाइए। क्या बनाइए? Short notes. तो पहले आप इन तरीकों पे काम करिए। इस शॉर्ट नोट्स में आप जब शॉर्ट नोट्स बनाओगे तो इस आपके जो शॉर्ट नोट्स होगा, जो आप हैंडबुक यूज करते हो मार्केट में, इस समय सिविल की गोली बहुत ज़्यादा विख्यात है, प्रचलित है, लोग उसको फॉलो कर रहे हैं, मैंने भी उसको देखा है, पढ़ा है। पर आप जो आपका जो शॉर्ट नोट्स होगा वो आपके अकॉर्डिंग होगा कि आपकी जो कमियां हैं, आप क्या मॉक टेस्ट में गलत करते हो, वो सारी चीज़ें आप उसमें रिकॉर्ड करके रखोगे। तो उन सारी चीज़ों को आप जो है शॉर्ट नोट्स के माध्यम से अपना कर सकते हो। वो जो आपका शॉर्ट नोट्स एक बन के तैयार होगा उसके अंदर आपका जो वीक पॉइंट होगा वो भी होगा। टेक्स्ट बुक या कहीं भी टेस्ट सीरीज आपने जहाँ पे ले रखी होगी उसके जो क्वेश्चन वहाँ पे होंगे आप उसको उसमें इन्वॉल्व करोगे, जो आपकी कमियाँ रही होंगी। आपने यूथ ए की बुक में काम किया, वहाँ जो क्वेश्चन आपके नहीं बने उसको आप वहाँ उसमें नोट करोगे। तो ये जो शॉर्ट नोट्स बन के आएगा वो सारी चीज़ों का एक समाकलन होगा। एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से अगर हम देखें कि लास्ट टाइम पे बचे 7 दिन या 15 दिन हम लोग जो पढ़ते हैं अपनी कमियों को ही देखते हैं। बाकी आप तो बहुत चीज़ पढ़ते हो, वहाँ जो पढ़े रहते हो वहाँ भी काम करता है, पर लास्ट टाइम में जो हमारी कमियाँ हैं, जो हमारे वीक पॉइंट है, अगर उनको हम देख के चले जाएं, अगर वहाँ से आपके अगर कोई क्वेश्चन बने तो आप काफ़ी अच्छा परफॉर्म कर सकते हो।
तो ये बात रही आपकी टेक्निकल सब्जेक्ट की, किस तरीके से आपको टेक्निकल सब्जेक्ट का काम पूरा करना है। अब हम बात करते हैं कि नॉन टेक्निकल, नॉन टेक्निकल को हम छोड़ नहीं सकते हैं। नॉन टेक्निकल के लिए आपको करना होगा, सबसे पहले हम नॉन टेक्निकल के सेक्शन बात करते हैं इंग्लिश, जो कि 10 मार्क्स की है। अब इस इंग्लिश को हमने दो पार्ट में डिवाइड किया है, एक वोकेबुलरी पार्ट, एक ग्रामर। वोकेब का पार्ट में आपको antonyms, synonyms, one word substitution और आपका फ्रेजल, फ्रेज वर्ब करके जो होता है, तो ये 5 नंबर जो आपके आते हैं ये वोकेब वाले पार्ट से आते हैं और 5 ही नंबर आपके ग्रामर वाले पार्ट से आते हैं। अब इनको करने के लिए आपको डेली एडिटोरियल की क्लास करनी होगी, जो भी आपके यूट्यूब वगैरह आप देखते होगे, या इनके लिए अलग से आपको वोकेब पे काम करना होगा। आप काम करना स्टार्ट कर दीजिए। जब से एग्जाम आया है तब से आपने इंग्लिश को छोड़ रखा है, धीरे धीरे छः महीने बीत गए। अगर आप छः महीने ज़रा सोचो, अगर छः महीने डेली आप पाँच वर्ड ही पढ़े होते तो होता है कितना, एक महीने में तीस, डेढ़ सौ वर्ड, और छः महीने में नौ सौ, हज़ार वर्ड, वन थाउजेंड वर्ड आपके कंप्लीट हो चुके होते। तो आप आज से ही गांठ बना लीजिए कि हमको डेली बुक पे काम करना है थोड़ा बहुत। उसके बाद अब ग्रामर पे बात करें तो एक्टिव है, नरेशन है, एरर है। ये जो ग्रामेटिकल एरर आता है वो सारा का सारा डिपेंड करता है आपके पार्ट्स ऑफ स्पीच पे, noun, pronoun, verb, adverb, adjective कहाँ लगेगा, प्रीपोजिशन कैसे होगा, कंजक्शन, इंटरजेक्शन। तो आपको अपने पार्ट्स ऑफ स्पीच पे पकड़ बनानी है। जब आप पार्ट्स ऑफ स्पीच बना लोगे तो आप सेंटेंस को अरेंजमेंट कर लोगे, एरर पहचान लोगे, कौन सी यहाँ पे एडजेक्टिव लगे, कौन सा प्रीपोजिशन लगेगा। तो आप पार्ट्स ऑफ स्पीच पढ़िए, कहीं से पढ़िए, कोई स्पेशल DDA JE नहीं पढ़ा रहा है, पर ग्रामर आप सर्च करोगे यूट्यूब पे बहुत से लोग पार्ट्स ऑफ स्पीच पढ़ा रखे हैं, तो आप उसको पढ़ के अपना एक नोट्स बना लीजिए कि हाँ क्या रूल्स होता है, क्या रेगुलेशन उसका होता है। उसके बाद एक्टिव और नरेशन, एक्टिव पैसिव और नरेशन, इसके लिए सबसे ज़रूरी आपका टेंस है। तो आपको 12 टेंस आपके होते हैं, उन 12 टेंस पे आपकी पकड़ होनी चाहिए। किस सब्जेक्ट के साथ हैज लगता है, कहाँ हैव लगता है, कहाँ डज लगता है, कहाँ डिड, कहाँ इज एम आर, कहाँ क्या लगता है, उसके लिए आप टेंस पे काम कर लीजिए। इस तरीके से आप इंग्लिश पे अपने काम करिए। अगर कोई प्रॉब्लम्स आती है तो आप हमारे साथ शेयर कर सकते हैं। फिर बात करेंगे हम लोग रीजनिंग पे। रीजनिंग में आप हमारे प्लेलिस्ट में जाइएगा, वहाँ पे मैंने रीजनिंग की डीडीए की जो 10 टॉपिक आने वाले हैं मैंने उनको वहाँ बता रखा है। इस वीडियो में मैंने ऐड नहीं किया है, तो वहाँ पे आप देख सकते हो कि वो कौन से ऐसे 10 टॉपिक हैं जो कि रीजनिंग में आएगी। मैं तो कहूँगा 10 टॉपिक नहीं, आप रीजनिंग में पूरी कमांड बनाइए, क्योंकि आपको आगे C B T one, R R B का भी देना होगा, S S C J E one भी आपको देना होगा। तो उससे जब आप इस पर पकड़ बनाओगे अपने रीजनिंग पे, तो रीजनिंग पहले सब पूरा सिलेबस अकॉर्डिंग पढ़ लीजिए। अब रीजनिंग के लिए बहुत से बहुत से मेरे भाई लोग पूछते हैं कि कौन सी बुक प्रेफर करें, तो रीजनिंग के लिए आप प्रेफर कर सकते हो किरण पब्लिकेशन की, जिसमें सारे एस एस सी इंक्लूडेड होते हैं। आप वहाँ से डेली 20 से 25 क्वेश्चन प्रैक्टिस करिए, डेली अपने रीजनिंग को पच्चीस से क्वेश्चन, पच्चीस क्वेश्चन डेली मिनिमम लगाइए, ताकि आपकी वो वहाँ पे सूझबूझ काफ़ी विकसित होगी। फिर हम बात करेंगे आपके मैथमेटिक्स पे। मैथमेटिक्स भी यही है कि जो जो टॉपिक आपके आने वाले हैं, मैं तो कहूँगा पूरा ही मैथमेटिक्स पढ़ो, क्योंकि आपको आर आर बी जेई देखने को मिलेगा, तो आप पूरा जब लेके चलोगे तो आप पूरी मैथमेटिक्स से कमांड बना पाओगे और मैथमेटिक्स के भी क्वेश्चन कम से कम डेली बीस से पच्चीस क्वेश्चन की प्रैक्टिस करो। फिर हम बात करेंगे आपके जी के जी एस। देखो जी के जी एस दस मार्क्स की यहाँ पे आएगी, पर हम सोचें ज़रा, अगर एस एस सी जी हमारे सामने फेस पड़ा अक्टूबर में, तो उस समय हमारे सामने कम से कम पचास मार्क्स का आएगा। और बदलते हुए समय के अनुसार, बदलते हुए रेगुलेशन के अनुसार आजकल पैटर्न बिल्कुल बदल रहा है, तो कहीं ना कहीं हमको कुछ नया तरीका अपनाना होगा। अगर आपने अभी तक नहीं पढ़ रखा तो सबसे पहले आप हिस्ट्री पढ़ लीजिए, ज्योग्राफी, पॉलिटी, इन तीनों चीज़ों को पढ़ लीजिए, और फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी इसको भी पढ़ लीजिए। अपने मतलब पूरी तरीके से थ्योरी पढ़ लीजिए, यूट्यूब से या कहीं पे अपने बुक्स वगैरह से पढ़ सकते हैं। उसके बाद मिक्स क्वेश्चन की प्रैक्टिस करिए, जितना ज़्यादा हो सके यूट्यूब से या कहीं से भी सोर्स से मिक्स क्वेश्चन देखिए, ताकि आपको ज़्यादा ज़्यादा चीज़ें कवर होंगी। और current affair, current affair daily ना कर करके वीकली या मंथली में आप कर सकते हो। थोड़ा बहुत कोई जो बुक्स पब्लिकेशन आती है एक बुक लेकर के अपना कर सकते हो, क्योंकि मैंने आठ महीना नौ महीना करंट अफेयर को दिया था बहुत ज़्यादा। और होता क्या है कि एग्ज़ाम का पैटर्न कभी पूछता है कभी नहीं पूछता, तो ऐसा नहीं हम बिल्कुल छोड़ ही देंगे करंट अफेयर को। करंट अफेयर को करेंगे, हम अपने क्लास में भी करंट अफेयर को कराएंगे, जो आपके इंजीनियरिंग पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट होंगे, महीने में कर लेंगे, ऐसे करके कर लेंगे, तो उसके लिए कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, आप लोग कवर कर सकते हो। बाकी इसके अलावा अगर आपको कोई समस्या है तो आप हमारे टेलीग्राम चैनल से जुड़ सकते हैं, हमारे व्हाट्सएप ग्रुप से लिंक से जुड़ सकते हैं और हमें कमेंट भी कर सकते हैं। डेली हम रात को यूट्यूब पे ग्यारह बजे लाइव होते हैं, तो आप, आप वहाँ अपनी समस्या को शेयर कर सकते हैं। तो DDA JE का मैंने पूरा फुल बना दिया कि आपको इस तरीके से अपनी प्रिपरेशन को करनी है। बाकी मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू, जय हिंद, जय भारत।